Hey guys, what's up, welcome to the channel आज है मेरा पहला वीडियो है और मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उन लोगों के लिए जो अपने प्रड़क्ट्स ओनलाइन सेल करना चाहते हैं ये वीडियो बने और फोटो लेने में सबसे पहले मैं आपको रिक्वाइर्माटर की बता लिता हूँ कि आपको किन चीज़ों के रिक्रईंट रहेगी कि आप वाइड बैग्राउंट्बा फोटो ले सके सबसे पहले आपको चाहिए एक कैमरे वाला फोन और दो sheet chart जो अपने regular books की shop पे आपको मिल जाएंगी जो 5 ए 10 रुपे का एक sheet आएगा So guys, मैं आपको सबसे पहले अपना setup दिखा देता हूँ यह देख लेजिए, बिल्कुल सा एक chart है, जो मैंने दो attach की हुए है और सिधा दिवार पर अपना चिपकाया हुआ है उपर से दो lights है और यह है हमारा product sample के तौर पर मैंने एक handbag लिया है जिसे आप देख सकते हैं, जो कि tan color का है So guys, चलिए इसके picture लेते हैं Picture sir हमने इसकी ले ली है, तो अब हम इसकी picture चेक करते हैं अब देख सकते हैं कि यह photo में जो पीछे line दिख रही है और साथ में product की, आपको shadow भी दिखेगी side पर यह product वैसे तो आपको लगेगा कि white background में है but online यह piece accepted नहीं है, यह photo accepted नहीं है So guys, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे इस photo को हम online के लिए compatible कर सकते हैं चलिए चलते हैं सबसे पहले Amazon की seller app में यह कोई sponsored video नहीं है, यह मैंने खुद में use करता हूँ, इसलिए आपको वीडियो बता रहा हूँ जब आप जाएंगे Amazon की seller app में तो सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा product photo studio के अंदर जब आप जाएंगे product photo studio के अंदर और take photo में जाएंगे तो यह camera आपका वहाँ open हो जाएगा, यहाँ आप photo ले सकते हैं चलिए इस product photo वही background जो पहले हमने लिया था वही setup दुबारा है सारा उसी के अंदर हम एक photo और लेते हैं आप देख सकते हैं मैं इसके अंदर अभी अधक कोई editing नहीं किया है जिसमें एक simple photo लिया और software ने automatically सब कुछ जो background है या lighting है या color temperature है वह अपने अप सेट कर दिया है इसके लिए क्या कर सकते हैं जब आप नीचे यहाँ पर scroll करेंगे इसको जो हमारी main image थी वह यह थी और जब हमने इसको scroll किया तो इसने सारा background white कर दिया प्लस इसके अंदर हम अपना color temperature भी set कर सकते हैं यह देखिए इसको हम कभी अगर जादा थोड़ा सा eye catching बनाना चाहें तो इसका color temperature high कर दिजिए साथ में crop कर सकते हैं जब आप इसको crop करके और ok करेंगे उपर से तो होगा क्या कि आपको यह बताएगा यह बताएगा कि आपकी product का जो है सबसे पहले तो background white है proper और उसके अंदर photo आपका resolution में है और cropping सही की हुई है इसका मतलब guys यह रहेगा कि आपकी यह photo compatible है किसी भी website पर आप इसे use कर सकते हैं इसके बाद आप कर दिए से save यह आपका आ जाएगा photos and successfully saved so guys check कर लेते हैं कि हमारी photo कैसी आई है so यह photo वो है guys जो हमने पहले कीची थी और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ जो हमने अभी photo कीची है तो कितना फ़रेगे guys देख सकते हैं आप दोनों photos में यह photo proper white background के अंदर है और वो है photo जो हमारी जिसमें problems आ रहा है थी आपको कुछ sample दिखा देता हूँ photos के जो मैंने इसके साथ लिये हुए इस app के थरू यह देखे बिल्कुल white background में है क्योंकि मेरा ladies handbag का काम है इसलिए मैंने photos ली हुई है so guys आप यह app download कर सकते हैं और use कर सकते हैं और अगर आपको यह video useful लगा हो तो please share कीजे और एक like देदीजे plus अगर आप हमारी videos regular चाहते हैं तो हमारा channel subscribe कर लीजे and guys thank you for watching